Indian gaming community इस topic के ऊपर पास्ट में काफी सारी वीडियोस बन चुकी हैं। इनफैक्ट मैंने भी अपने चैनल पर इस topic के ऊपर बात करी है, पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग Indian gaming community के ऊपर तो बात नहीं करेंगे, बल्कि बात करेंगे इस कम्युनिटी में फैलने वाली toxicity के बारे में। आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे कि gaming community में toxicity होने का मतलब क्या होता है और क्या सच में Indian gaming community toxic है या फिर ये बस एक मिथ है जो कि काफी सारे क्रिएटर्स ने हमारे दिमाग में डाला है। डिस्क्लेमर, इस वीडियो के अंदर मैं जो कुछ भी बोलूंगा वो सब मेरा खुद का पर्सनल ओपिनियन है, तुम लोगों का ओपिनियन में भी वेरी कर सकता है, तो अपने ओपिनियन मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, हम लोग साथ में मिलकर उसके ऊपर चर्चा करेंगे। toxicity, आखिरकार वीडियो गेम्स के अंदर toxicity का मतलब क्या होता है? toxicity इन गेमिंग का मतलब होता है जब कुछ प्लेयर्स किसी दूसरे प्लेयर के ऊपर नेगेटिव कमेंट्स पास करते हैं गेम खेलते वक्त, जैसे कि किसी को इंटेंशनली ट्रोल करना, बुलिंग करना या फिर अब्यूजिव लैंग्वेज का यूज करना। ये सभी चीजें gaming community में toxicity का कारण बनती हैं। और अगर मैं यहाँ पर बात करूं इंडिया की, तो इंडिया के अंदर तो gaming community एग्जिस्ट ही नहीं करती। देखो, gaming community का मतलब होता है कुछ ऐसे लोग या फिर कुछ ऐसे प्लेयर्स एक कम्युनिटी बनाते हैं जहां पर वो लोग एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं, वीडियो गेम्स के लेकर जो उनका प्यार है उसे शेयर करते हैं और तरह तरह के वीडियो गेम्स खेलते हैं। और इंडिया के अंदर gaming community नहीं है बल्कि वीडियो गेम्स की कम्युनिटी है। आपने ये बात पहले भी बहुत लोगों से सुनी होगी और मैं यहाँ पर आज फिर से बोल देता हूँ, इंडिया के अंदर पबजी की कम्युनिटी है, free fire की कम्युनिटी है, minecraft की कम्युनिटी है, gta 5 की कम्युनिटी है और ये सभी कम्युनिटीज एक दूसरे से लड़ती रहती हैं जिनसे toxicity फैलती है। इसका एक प्राइम एग्जाम्पल है PUBG versus free fire. PUBG वाले free fire को गालियां देते हैं, free fire वाले पबजी को गालियां देते हैं और यही शिट फेस्ट इतने सालों से चलती आ रही है। यहाँ के लोग नए गेम्स ट्राई नहीं करते और जो लोग नए गेम्स ट्राई करते हैं उन्हें कभी रिकॉग्नाइजेशन नहीं मिलती। लोग इंडिया में गेमिंग के नाम पर क्या करते हैं? फेक गिव अवेज, प्रैंक्स। यहाँ के लोग सिर्फ minecraft खेलकर गेमर ऑफ द ईयर का अवार्ड जीत रहे हैं और जो लोग सच में डिजर्विंग है, जो लोग ट्रू gamers हैं, उन्हें कभी रिकॉग्नाइजेशन नहीं मिली। कभी आपने बैटल किंग का नाम सुना है, गेम टाउट का नाम सुना है या फिर मायावास गेमिंग का नाम सुना है? ये वो कुछ चुनिंदा gamers है जो कि Indian gaming community को सच में आगे बढ़ते हुए देखना चाहते हैं। और इन जैसे कई और भी होंगे जो बस क्विट कर देते हैं इस वजह से क्योंकि ऑडियंस उन्हें सपोर्ट नहीं दिखाती। अब ये सारी बातें सुन के आपके दिमाग में भी आ रहा होगा कि यार ऑडियंस नए गेम्स ट्राई क्यों नहीं करती, क्यों इंडिया में सिर्फ पबजी free fire ही पॉपुलर है या फिर gta 5 ही पॉपुलर है, यहाँ पर लोग एल्डन रिंग जैसे गेम या फिर ब्लडबॉर्न जैसे गेम्स क्यों नहीं खेलते? तो इसका मेन रीजन है वीडियो गेम्स की प्राइसिंग। इंडिया के अंदर ज्यादातर फैमिलीज मिडिल क्लास है और एक मिडिल क्लास फैमिली के लिए एक चार पांच हजार का वीडियो गेम खरीदना बहुत ज्यादा महंगा पड़ता है। पर क्या हो अगर आपसे मैं कहूँ कि आप लोग RDR 2 या फिर ब्लडबॉर्न या फिर एल्डन रिंग इन सभी गेम्स को सिर्फ 200 से 300 रुपए में खरीद सकते हो। इसको पॉसिबल बनाने के लिए आपको जाना होगा एक बहुत ही बढ़िया वेबसाइट AMB SELLS पर। मैं पहले ही बता दूं कि ये बिल्कुल लीगल और ट्रस्टेड वेबसाइट है, आपको यहाँ पर कोई भी क्रैक वर्जन देखने को नहीं मिलेगा। आपको कुछ नहीं करना, बस जो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है उस पर क्लिक करना है, फिर आप लोग इस साइट पर आ जाओगे। यहाँ पर आपको काफी सारे गेम्स देखने को मिल जाएंगे। आपको इनमें से अपना कोई सा भी favourite game add to cart करना होगा, फिर अपने कार्ट में जाकर आपको प्रोसीड टू चेकआउट पर क्लिक करना है और फिर आप लोग इस पेज पर आ जाओगे जहां पर आपको अपनी सारी डिटेल्स फिल करनी होगी। अपनी डिटेल्स फिल करने के बाद आपको बस प्लेस ऑर्डर पर क्लिक करना है और आप लोग यूपीआई वगैरह से पेमेंट कर सकते हो। तो सोच कर रहे हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, इस साइट पर विजिट करो और नए नए वीडियो गेम्स को ट्राई करो, क्योंकि अब आपको गेम्स बहुत ही सस्ते प्राइस में देखने को मिल जाएंगे। तो अब तक हमने जाना कि वीडियो गेम्स में toxicity का मतलब क्या होता है। अब बात करते हैं कि क्या इंडिया की gaming community toxic है।
तो इसका सीधा साधा जवाब है नहीं, इंडिया की gaming community toxic नहीं है, क्योंकि इंडिया के अंदर gaming community एग्जिस्ट ही नहीं करती। इंडिया के अंदर ये जो वीडियो गेम्स की कम्युनिटीज है ना, वो सभी toxic है। और वीडियो गेम्स की कम्युनिटी से मेरा मतलब है PUBG, free fire, GTA 5 और minecraft. अब हम लोग समझते हैं कि आखिरकार ये जो वीडियो गेम्स की कम्युनिटीज हैं वो toxic क्यों है। तो इसके पीछे का मेन रीजन है इमेच्योर ऑडियंस। हम सभी को पता है कि इंडिया के अंदर most of the gamers young है, यानी कि बच्चे हैं। इसका अंदाजा हम लोग techno gamerz या फिर टोटल गेमिंग के सब्सक्राइबर्स से लगा सकते हैं, क्योंकि इनको ज्यादातर बच्चे ही देखते हैं। अब क्योंकि इंडिया के अंदर यंग gamers या फिर इमेच्योर gamers ज्यादा है तो उनको पता ही नहीं होता कब क्या बोलना है। अगर आप कभी वैलोरेंट खेलोगे या फिर पबजी के ऑल माइक पर भी जाओगे तो आपने ये नोटिस करा होगा कि ज्यादातर गाली देने वाले बच्चे ही होते हैं, क्योंकि अभी उनके अंदर इतनी अकल ही नहीं है यार। उन्हें लगता है कि ये सब करना कूल है। और इसमें देखा जाए तो बच्चों की भी कोई गलती नहीं है, क्योंकि वो लोग जो देखते हैं वही सीखते हैं। पास्ट में इंडिया के अंदर काफी स्ट्रीमर्स रह चुके हैं जो कि बस स्ट्रीम को एंटरटेनिंग बनाने के लिए गेम के अंदर दूसरे लोगों को गालियां देते थे। अब ये सब उन सब का ही नतीजा है। और जितने बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं तुम सबसे यही कहना चाहूंगा यार, दूसरों को गालियां देना या फिर दूसरों को बुली करना, रेसिस्ट कमेंट्स पास करना उनके खिलाफ, ये सब कूल नहीं है। ये सब करने से तुम कोई सिग्मा मेल नहीं बन जाओगे। वो सिर्फ एक गेम है, अगर हार भी गए तो चलता है। एक ट्रू गेमर वही होता है जो दूसरे gamers की भी रिस्पेक्ट करे। अगर तुम लोग अपने आप को गेमर मानते हो तो दूसरों की रिस्पेक्ट करना सीखो। ये तो था मेरा ओपिनियन। अब तुम लोग अपने ओपिनियंस मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, मैं उन्हें जरूर से रीड करना पसंद करूंगा। और हाँ, AMB SELLS पर जरूर से विजिट करना, क्योंकि वहां पर तुम्हें वीडियो गेम्स बहुत ही सस्ते प्राइस पर देखने को मिल जाएंगी। मैं फिर से बोल दूं कि ये बिल्कुल लीगल और ट्रस्टेड वेबसाइट है। बाकी चैनल को subscribe कर दो ना, वीडियो को लाइक कर दो ना अगर पसंद आई हो तो। मैं मिलूंगा तब सबसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।